जनपद में नकली दवाईयां तयार हो रही हैं खाद सुरक्षा इवं आशिदे विभाग की ओर से लिए गए पिछले माह में 28 दवाईयों की नमूने फेल हो चुके हैं इनमें कफ सीरप टैबलेट से लेकर कैपसूल तक शामिल हैं जनपद में नकली दवाईयां तयार हो रही हैं खाद सुरक्षा इवं मौशुदी प्रिशासन की ओर से लिए गए पिछले 6 मह में 28 दवाईयों की नमूने फेल हो चुके हैं इनमें कफ सीरप टैबलेट से लेकर कैपसूल तक शामिल हैं विगत दिनों आगरा पुलिस ने जनपद में चल रही तमाम वैद दवाउं की फैक्टरी का भंडा फोड किया था पिछले दिनों आगरा में नकली दवा की फैक्टरी बकड़ी गई थी करीब 4 करोड रुपे से अधिक की नकली दवाईयां यहां बरामत की गई थी इससे पूर्व अंटी नाकोटेक्स टास्क फोर्स ने आगरा पुलिस के साथ थाना जगदीशपुरा सहित सिकंद्रा शेत्री में चल रही अवैद दवाउं की फैक्टरी पर कारवाही की थी यहां से पूलिस ने 8 करोड रुपे की नकली दवाउं का जखीरा परामत किया था पूलिस ने इसके बाद सिकंद्रा शास्त्री पुरम शेत्र में बंद फार्म हाउस के अंदर जीजा साले की नकली दवाउं की फैक्टरी में चापा मारा था यहां से पोलिस ने 4 करोड की नकली दवा बरामत की इन दवाओं को खाज सुरक्षा एवा मौशदी प्रशासन की ओर नमूने जाँच के लिए भेजे गए थे जो की जाँच में फेल पाए गए हैं विभाक की ओर से दवा माफियाओं पर आवश्रक कारवाई की जा रही है। सी निउस के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट